दोस्तो यह जो मैं वीडियो बना रहा हूं यह थ्रू ट्रेक का स्लाडिक विंडो है लेकिन इसमें आप देखरें यह थ्रू ट्रेक टॉप बटों है पहले मैं टॉप दी खाया फिर बोटन ये उसका ये टाइफ है इसको पूदर कोटेट बिल थे एलमुनियों पादर कोटिंग किया हूँ अपको ये टाइफ है आनलाइजिन पादर कोटेच पॉटिग आनलाइजिन चुटपर महांगा आलमीन हो आता है यह आपको एजटाइफ है सवरायल के वैसे का वैसे ही रहता है सिर्फ इसमें एन लाइजींग की वाइस को यह आपका यह चैनल है 3-8-3-8 पर इसका नाप देखिते हैं इस साइधालेस इंच चार सूप का है इसकी ओपर साइधालेस तीन है टॉप साइधालेस तीन है और बाटम साइधालेस दो है इसके बाद वीड़ तो मैंने माप लिया है हाइट में आप रहा हूँ एक तालिस साढ़े चार में हमारा हाइट है मैं मैं मैंजर्मेंट तो लिख रहा हूँ और मैं आपको फ्रिट्ली करके दिखायता हूँ टॉप हो गया यह बाटम हो गया टॉप वाले साइड में टॉप को काटेंगें बॉटम को बॉटम को जब मैं बॉटम लिया हूँ और सब्सक्राइब गुनिया में चेक करूँगा सबटाम यह गुनिया जो बोलते हैं और यह गुनिया में नहीं है इसलिए मैं इसको थोड़ा सा पहले कट करूँगा दोस्ते यह जो विंडो में बना रहा हूँ यह जाली वाले विंडो है सब्सक्राइब कर दिया है कि यह जो दोस्ते इसकी जो यह बीड था मोटाई इससे पहले नाप लें कि यह 29 जान की है कि आप इससे ग्रीप जो बनाना है इससे 29 सेम का ही ग्रीप बनना जाहिए इससे बहुत अच्छे आए इससे यह मैं 29 में मार्क में जाहिए हूं इससे मैं कट कर देता हूं वैसे पुरा काटनो नहीं है से हलके से काटना है नीचे के बेस तक इसके बाद इसकी लंबाई देखें मैं 29 से काट दिया हूं इस परकार से बोटम की लंबाई 47 चार है करूंगा इस दोर विंडो बन रहा है मैं आपको पहर बार बता दने चाहता हूं इसमें दो डौर मैं क्लास और एक डौर में जाली जिसे नेट बोलते हैं वो फिटिंग है करना वाला हूं इसे मैं कट कर लेता हूं यह दिए कट होगी है तो उसी तरह से तीसे में का फिर साइड भी कट करना है यह से अतले शार कट होगी है और इस परकार से फिर तीसे में का ग्रीप इधर भी बना लेना है मैं यह ग्रीप टॉप और बॉटम दोनों में आपको बनाना है यह मैं बॉटम में बना के दिखा रहा हूं और यह टॉप आप काटेंगें इसको बना लेना है यह मैं बॉटम में करके दिखा दिया आपको टॉप में मैं नहीं दिखाऊंगा और इसको इस परकार से यहां तक हाथ से हाथ वाली इसको फ्रेम से काट कर और इस परकार से काट करना है अब दिखें मैं इसे काट रहा हूं इसको बदार से पूरी तरह से आपको काट कर देना है इसे काटने के बाद आप इसको फाइल से बसकर मेंगाप कर सकते हैं कि देखें मैं फाइलिंग कर रहा हूं थाकि हमारे फिनिसिंग अच्छी है और इस परकार से फाइलिंग करके मैं रेडि कर लिया है 29 एम काटने के बाद इसको आरी से कट करके फाइलिंग कर देना है और मैं इसका हाइट का वीड तो मैंने काट लिया टॉपर बोटम हाइट का मेजिमेंट के लिए इसे में माइनस करूंगा इसके बाद यह देखें मैं इसे माइनस करने वाला हूं इसके साथ यह 6 उत माइनस होगा इसे उत माइनस करने के बाद कि तालीस साड़े चार में मादा चालीस साड़े चार साड़े चे खड़ा अगा दिखें मैं चालीस साड़े चे पे लेड़ातां इसे मैंनली लेकरा हूं माइनस छे सूथ तालीस साड़े चार में चालीस साड़े चे कर दोपिस मैं काटना है साड़े वार तरह ट्रेक पाप को इससे थोड़ा गुनिया में मैं कर लेता हूं अवर देक्ष चालीस साड़े चे कर लेता हूं यह यहां व्हसे मैं चालीस साड़े शे कर लेता हूं मैं ब्रक्राफ पाप 250 लेए चालीस साड़े ऊचार में काट होओं लेकिने कि चालिज़ इंच छाड़ेशे सुद्ट ये ट्री होगी है इसमें छेसुद्ट प्लस करने से कि एक तालिश साड़े चार आजाएगा हमारा और ये पांच बत्सका बीट है इसमें हॉल करना जा रहा हूं कि फेडिंग के लिए फ्रेम फिडिंग का हॉल इसी से करते हैं देखे ये फ्रेम फिडिंग के लिए मैं एक नमना काट के रखाऊ हूं टॉप का ये देखे नमना एक इंच का ये कट कर लें आपको टॉप को उसमें दो इंच का काटी तीन पिस हॉल में घुजा लें उसके बाद पर कर से कि नमना काटने के बाद टॉप का आप इसे इस तरह से बैठा कर लिए और काटी पर हम तुड़ी से बार करने से इस तरह से निशान आ जाएंगे और इससे आप पांच बद्द्द के बीट से हाल कर सकते हैं यह पांच बद्द्द के बीट है पांच बद्द्द फाइब थार्ड़े टू और यह हमारा सिक्स एमन का बीट है उससे टॉप और बॉटम दोना होल कर ले नहां है चार फइड और यहां मैं होल करने जारा हूं बॉटम में यह पानी की बद्दी में जब पानी जम जाएगा तो उसक्चा बहाँ इस नली के दवरा ख़िए के बॉटम से निकले इस प्रकार से आपको तीन होल कर लेना है टोटल इस तरह से ये पूरा थृट रटक जाएगा और इस प्रकार से तीन होल आपको कर लेना है यतने ज्यादा होल करेंगे अपकी पानी कम रुकेगी आराम से निकल जाएगी यह दों साइडवर मैं फिटिंग के लिए होल कर रहा हूँ वाल फिक्सिंग हॉल इसे वलते है यह तीन पीच साइड में दोना साइड में लेप्ट एन राइट साइड में जैसे मैंने 40 इंची साड़ेशेसद कटा था उसमें मैं होल कर लिया हूं और यह देखें दोस्ते हैं का ब्रस है इसे ट्रेक ब्रस बोलते हैं इस सारे टॉप बॉटम साइड सब में लगा लेना है इस परकार से और इस परकार से लगाने के बाद यह उनीश चो पान हेट का स्क्रूव है इस परकार से काटने के बाद सट आकर फ्रेम को टाइट कर सकते हैं कि यह मैंसे टाइट करने जा रहा हूं आप नोनिष्चों को जगह पर पचीष्चों भी दे सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है जिन कम से गम निश्चों होना चाहिए कि इस परकार से इसे टाइट कर लें कि रटाइट करने के बाद कुछ परकार एट कर दिखने वाला है कि मैं आपको दिखा दीता हूं कि कुछ इस परकार दिख़्ेगा और इस तरह से फ्रेम हमारा रेडी हो जाएगा चाहरो में जो टाइट कर दूँ कैसे तो यह देखिए फ्रैम मेरा रेडियो हो चुका है इसका मेजरमेंट मैं आपको दिखा देता हूं मेजरमेंट मैरा था टॉप 47 तेल बाटम सेटालिस चार और हाइट तालश सैटार चैर अब इसी में नाप को दिखा देता हूं यह देखिए अगरा फ्रेम रेडी है, देखिए टॉप मैं नाप रहा हूँ, 27 है, यह बोटम नाप रहा हूँ, बोटम की 47 है, इसके हाइट जिसे मैंने माइनस क्रिक काटा था, इसके बाद अब यह पुरा मेरा फ्रेम रेडी है, मैं इसे फिक्स करने वाला हूँ, इस प्रकार से बोटम साइड पे आप टाइल्स को पहले नाप लें, आपके फिनिसिंग अपके अच्छी आए, इसके बाद यह वाटर एंगेल से, इसे साहूल नहीं है, तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं, और साहूल है तो, यह मुन मट्टा जिसे बोलते हैं, उसे यूज़ कर सकते हैं, उस पर का, यह मैं वाटर का लेवल से नाप कर, निसान लगाऊंगा, और यह स्क्रूल जो है, पचास आठ ऐस का स्क्रूल है, यह मैं निसान लगा लिया दोनों साइड में, और इसे मैं, इसमें 6M का ड्रिल वीट, गॉंक्रेट बुटी से बोलते हैं, 6M का कॉंक्रेट बुटी योज़ कर रहा है, और इस तरह से, मैं हॉल कर लोंगा, पूरा, तोनों साइड वार में, तेकि मैं हॉल कर ले रहा है, इसमें, डिल इंच का, प्लास्टिक का, बुलेट जी से बोलत आए, या फिर वाल फ्लग में बुला जाता है से जब लगा सकता हैं, इसके बाद, लेप्त में होगी है, या राइट में मैं हैसे हॉल कर लेता हूं, यह जड़र दूसी तरह से तीन वाल फ्लग लगाना है, हॉल करके, कि इसके साथ जब को हो लगया कि इस पर काद से वाल क्लेट फिर से लगा दे और यह देखिए पचास आठ का जो स्क्रू है अब मैं इसे सेंटर में लाकर टाइट करूंगा और यह हमारा स्क्रूर टाइट हो जाएगा इस परकाव से फ्रेम मेरा रेडियो होगी हो इसे वाल में सेट कर दे हूँ अब मैं आपको नेक्स टूडियो में इसके आप दोर का माप इस तरह से लेना है और एक चालेए रहा डोर और तो क्लास लविंग डोर के इस तरह बनेगा यह मैं आपको बताऊंगा थांक यू बुड़े देखने के लिए धन्यवाद करके आप बने रहे हैं हमारे सब्सक्राइब